मिलना चाहिए।
ज़रूर मिलना चाहिए। अगर कोई भी हो, चाहे अगर देश का प्रधानमंत्री भी हो, अगर वो गलती करता है, वो अगर न्यायालय के खिलाफ, कानून के खिलाफ अगर कोई भी ऐसा काम करता है तो उसको भी सज़ा होना
तो उनके साथ मारपीट करते थे, क्या ये कहाँ तक आपको अच्छा लग रहा है? अगर कोई रिलेशन में रहे भी तो ये कहाँ तक अच्छा लग रहा है कि आ, कोई कलाकार अगर दूसरे कलाकार के साथ काम करे तो उसको मारपीट करे, उससे झगड़ा लड़ाई करे, उसको मारे पीटे, उसका पैसा आ, खुद ले ले।
देखिए, मैं तो
प्रणाम, मैं हूँ समरेश चौबे और आप सब देख रहे हैं SAMRIDHI NEWS। अभी मैं इस वक्त आरा ग्रांड रिसोर्ट में हूँ और बड़ी ही अच्छे यहाँ का माहौल है और बड़े अच्छे अच्छे कलाकार यहाँ पे शूट करते हैं। अभी हम लोगों के बीच भोजपुरी के बहुत ही अच्छे कलाकार और भोजपुरी के जाने माने कलाकार जिनके तमाम गाने हिट हुए, या मनीष सम्राट जी हम लोग के साथ हैं। क्या कहना चाहेंगे?
<clears throat> पहले तो SAMRIDHI NEWS के माध्यम से जे भी हमके देखता सबके प्रणाम बा, श्रोता समाज के, परिवार के। और भोजपुरी से हमने के बानी जा तो भोजपुरी खातिर कुछ छोटा सा प्रयास बा, अपन गावत तनी जा, बजावत तनी जा, सेवा करते जा भोजपुरी।
अभी अभी भोजपुरी में बहुत बड़ा एक मैटर हुआ है आकांक्षा दुबे को लेकर, जिन्होंने कुछ लोग बोल रहे हैं कि वो आत्महत्या की हैं, कुछ लोग बोल रहे हैं कि उन नहीं उनका साजिश और मर्डर किया गया है। तो कहाँ तक आपको सच लग रहा है? क्या समर सिंह के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? क्या ये सच है कि समर सिंह उनका मर्डर करवाए हैं?
देखिए, कहने का मतलब तो ये है कि अभी तो इस बारे में किसी को भी मालूम नहीं है, पुलिस भी छानबीन कर रही है, लगी हुई है। हाँ, मैं इतना कह सकता हूँ कि ये विषय बहुत मतलब दुख भरा है और पुलिस को निष्पक्ष जांच करना चाहिए, सीबीआई जांच करे इस बात का। और समर सिंह जहाँ तक मैं जानता हूँ बहुत अच्छे गायक हैं, एक बार मिल चुका हूँ मैं, और बहुत ही नेचर के भी अच्छे हैं। लेकिन अब क्या है, क्या प्रोसेस है, कैसे क्या है, वो सारा चीज़ तो पुलिस बता पाएगी और जांच होगा तो जांच का विषय है।
क्या कहना चाहेंगे आकांक्षा दुबे की माँ शुरू से ही बोलते आ रही हैं कि संजय सिंह और समर सिंह मेरी बेटी का दोषी हुए, लेकिन अब लड़का उनको होटल में छोड़ने के लिए गया था, उसको पुलिस ने पकड़ के और फिर उन्हें छोड़ दिया कि कोई पूछताछ नहीं हुआ उनसे। फिर बाद में आज मैटर आ रहा है कि नहीं उनसे पूछना चाहिए था। तो क्या आपको लग रहा है कि ऐसा कि अपने आप, आप, आप अपने मन से बताइए कि क्या लग रहा है कि समर सिंह ऐसा करवा सकते हैं?
देखिए, जैसा उनकी माँ का कहना है कि समर सिंह मतलब इसमें सम्मिलित हैं या शामिल हैं या जो भी कुछ भी है, ये तो मैं नहीं जानता। लेकिन जैसे मैं भी अगर आपके साथ रहता हूँ, ठीक है, तो अगर कुछ भी होता है बात तो आपके घर से भी मेरे पास कॉल आ सकता है कि बाबू समरेश बाबू कहाँ है, चाहे जो भी है, तो उस आधार पे उनका माँ का भी कहना सही है एक तरह से, क्योंकि समर सिंह ही उनके साथ हमेशा रहते थे और वीडियो भी अधिकतर उन्हीं के साथ दिखता था।
अच्छा अच्छा सुन अच्छा सुन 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 अच्छा सुनने में आ रहा है कि आ, समर सिंह रिलेशन में थे आकांक्षा दुबे को, और भोजपुरी इंडस्ट्री में वो नहीं चाहते थे कि आकांक्षा दुबे मेरे को छोड़ के किसी और के साथ काम करे, या फिर वो काम अगर करती थी तो उनके साथ मारपीट करते थे। क्या ये कहाँ तक आपको अच्छा लग रहा है? अगर कोई रिलेशन में रहे भी तो ये कहाँ तक अच्छा लग रहा है कि कोई कलाकार अगर दूसरे कलाकार के साथ काम करे तो उसको मार पीट करे, उससे झगड़ा लड़ाई करे, उसको मारे पीटे, उसका पैसा खुद ले ले, कहाँ तक अच्छा लग रहा है?
देखिए, मैं तो नहीं नहीं, ये तो ये तो गलत बात है। अगर ऐसा है तो ये गलत बात है। मैं सरासर ये कहना चाहूँगा कि अगर ऐसा है तो ये गलत है, अगर ऐसा नहीं है तो जांच का विषय है, पुलिस जांच करेगी क्या है कैसे है।
समर सिंह तो गिरफ्तार भी हो गया है।
हाँ, समर सिंह
हाँ, समर सिंह गिरफ्तार हो गए हैं। आ, क्या लग रहा है अगर वो समर सिंह अगर दोषी हैं तो क्या आकांक्षा दुबे को न्याय मिलना चाहिए?
ज़रूर मिलना चाहिए। अगर कोई भी हो, चाहे अगर देश का प्रधानमंत्री भी हो, अगर वो गलती करता है, वो अगर न्यायालय के खिलाफ, कानून के खिलाफ अगर कोई भी ऐसा अ, काम करता है तो उसको भी सज़ा होना चाहिए और सज़ा मिलना चाहिए अगर ऐसा है तो।
अच्छा अच्छा एक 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 भी एक विजेंदर करके हैं जो बहुत अच्छे कॉमेडियन हैं, हम लोग बहुत दिनों से उनको देखते आ रहे हैं।
बाकी जांच का विषय है।
वो बोल रहे हैं कि समर सिंह तो शादीशुदा है तो आकांक्षा दुबे के साथ रिलेशन में कैसे रह सकता है, लेकिन पूरी भोजपुरी इंडस्ट्री जानती है कि वो समर सिंह रिलेशन में थे।
वीआईपी विजेंद्र सिंह।
हाँ, वीआईपी विजेंदर सिंह करके।
देखिए, कहने का तो यूट्यूब है भाई और मुंह है अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं वीआईपी विजेंद्र सिंह को नहीं जानता कौन है। मैं हो सकता है कभी देखा होऊंगा चाहे कुछ भी, लेकिन मैं ऐसे नहीं जानता जैसे नाम आप पकड़ रहे हैं।
और अच्छा चलिए, अभी तक तो आपका एक बहुत ब्लास्ट सॉन्ग हुआ। चलिए, ये तो बातें होती रहती हैं और हो ही रही है। भगवान करे कि उनकी आत्मा को शांति मिले। एक आपका गाना मैंने सुना था कुछ दिन पहले, लभर रंगदार तेहू जइबे गोली खाई। थोड़ा सा मेरे दर्शकों को एक लाइन आप।
एकदम एकदम ज़रूर। अभी कुछ दिन पहले मेरा गाना हुआ था, वो कॉपी भी बहुत सारा हुआ था, बहुत सारे लोगों ने कॉपी किया था।
हाँ।
हालांकि ये तो भोजपुरी में बहुत दिन से चलता आ रहा है। <clears throat> गाना ऐसे था, हम्म आगा पीछा कर ताड़े जइबे टंगाही, हर जिलावा में नाम बाटे कोई ना बचाई, अरे लभर रंगाधार हमर जइबे गोली खाई। गाना यही था और बहुत सारा आशीर्वाद प्यार मिला।
ये आपको ये गाना हमें हमने भी सुना और बिल्कुल साफ सुथरा है, अश्लीलता से तो दूर है। रही बात तो आपको लोग रंगदार स्टार के नाम से कहते हैं, भाई ये क्या यहाँ कहाँ तक सच है ये?
जैसे मैटर हुआ क्या कि जैसे मैंने जो होता है ना पोस्टर बनवाने के लिए भेजा जाता है, तो मेरा डिजाइनर था जो प्रवीण छत्तीसगढ़ का रहने वाला है, तो मैं जिस प्रकार का फ़ोटो भेजा था तो मैं उसको फ़ोटो भेजा, खाली मनीष सम्राट लिख के भेजा था।
हाँ हाँ।
और जैसे नहीं होता अपना फ़ोन नंबर वगैरह दे दिया जाता है आदमी, तो वही दे दिया था। तो उधर से पोस्टर में लिख के कोस्ट लगा के मनीष सम्राट रंगदार स्टार लिख के भेजा और वही बोला कि भैया ये नाम रखिए अच्छा लगेगा। हम कहे यार रंगदार स्टार नाम है, सब लोग पावर स्टार ये स्टार वो स्टार। तो बोला कि ना ना भैया तू रखबे कर, तो मतलब उसी का भाई का है then कि सब लोग।
वाकई वाकई ये यूनिक चीज़ है और इनकी पर्सनालिटी भी वैसी है बड़े भैया की कि इनको लोग रंगदार स्टार के नाम से जानते हैं। और जैसे ही इनका नाम रंगदार स्टार हुआ, तमाम इनके रंगदारी वाले जो सॉन्ग हैं बज गए कि लभर रंगदार ते हूँ जैबे गोली खाई, वैसे वैसे तमाम गीत। तो आ, म, आ, जाते जाते समय कुछ कुछ एक एक लाइन गुनगुना दीजिए मेरे दर्शकों के लिए।
हम्म, एगो पवन भैया गीत बड़ा हमरा प्यारा लागेला कि मोहब्बत कर गयल अखियाँ न धड़कन के खबर लागल, ई रूपवा के असर ना हो प्रीतिया कर गयल पागल, मोहब्बत कर गयल अखियाँ न धड़कन के खबर लागल।
क्या बात बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत ही अच्छा लगा और आप लोग कमेंट में भी बताएं कि कैसा लगा आपको और ऐसे ही आप सब देखते रहे SAMRIDHI NEWS CHANNEL। आज तक के लिए इतना ही, धन्यवाद।